हर बात को दिल्ली के मॉडल बनाने की बात कह रहे हैं हिमाचल एक ऐसा परदेश है जिसका अपना एक मॉडल है अरविंद का इजरवाल मॉडल अफ गॉवर्निस के पहर शिक्षा पे बहुत अर्भूत काम हुआ जिससे आज देश-विदेश के लोग वहां से देखने आ रहे हैं वैसे हिमाचल में भी हो सकता है शक शेतर की अगर हम बात कहें हम लिटरेसी रेट में भी हिमाचल केरल से पीछे नहीं केरल के बराबर या केरल से आगे हाग की तरह इतने सारे सरकारी स्कूल बंक की दिए आठ हजार स्कूल ऐसे क्यों है जिनमें एक या दो टीचर हैं दस हजार स्कूल ऐसे क्यों है जहां एक एक दो दो कम रहे हैं यह सारे इस बात को दिखाते हैं कि भारते जनता पार्टी एजुकेशन में कोई दिचस्पी नहीं रखती। अरविंद कैजरवाली मौडल ऑफ गवर्नेंस के तहट शिक्षा पे बहुत अधुत काम हुआ जिससे आज देश-विदेश के लोग वहां से देखने आ रहे हैं सीखने आ रहे हैं वैसी हिमाचल में भी हो सकता है। अरविंद कैजरवाली मौडल ऑफ गवर्नेंस के तहट शिक्षा प्रणी स्कूलों को बंटाधार कर दिया है। और प्राइवेट स्कूलों को खुली लूट मजाने की छोट दे रखी है। अपने आप में बहुत सौभागे की बात है कि आज हिमाचल प्रदेश की जनता अपने बच्चों की स्कूलों को लेके बहुत जागरूख हो रही है। हर बात को दिल्ली के मौडल बनाने की बात कह रहे हैं। हिमाचल एक ऐसा परदेश है जिसका अपना एक मौडल है। शिक्षा पे बहुत अधुत काम हुआ जिससे आज देश-विदेश के लोग वहां से देखने आ रहे हैं, सीखने आ रहे हैं। वैसे हिमाचल में भी हो सकता है। शक शेतर की अगर हम बात कहें। हम लिटरेसी रेट में भी हिमाचल केरल से पीछे नहीं केरल के बराबर या केरल से आगे हाथ की तरी। अगर हम बात कह रहे हैं, तो अगर हम बात कह रहे हैं, तो उसमें निश्चित रूप से हिमाचल परदेश पे हम बहुत तेजी से इंफ्रस्ट्रक्चर को स्टेंफन करते हुए, मजबूत करते हुए, उसमें सब्ल भी हुए है। अरविंद का इज्रवाल मौडल ऑफ गवर्नेंस के तहट शिक्षा पे बहुत अधुत काम हुआ, जिससे आज देश-विदेश के लोग वहां से देखने आ रहे हैं, सीखने आ रहे हैं, वैसे हिमाचल में भी हो सकता है। जो दिल्ले की कलपना यहां के लोगों के दिमाग में वो डालने की कोशिश कर रहे हैं, वो वहारिक नहीं है। लोग इस बात को अच्छी तरह से समझते हैं, कहने की बाते हैं, लेकिन वो सारी चीज वहारिक रूप से यहां पर हिमाचल प्रदेश में संभवने हैं। आज की भारतिय जनता पार्टी ने हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलां को तो बंटाधार कर दिया है, और प्राइवेट स्कूलों को खुली लूप मजाने की छोट दे रखी है। मैंने यह कहा कि अपने आप में बहुत स्वभागे की बात है कि आज हिमाचल प्रदेश की जनता अपने बच्चों की स्कूलों को लेके बहुत जागरूख हो रही है, आज आज आपके पास की कल्ग है।